आपको बता दें कि रक्षा मंत्रालय के अनुसार ये जहाज़ भारतीय नौसेना की समुद्री क्षमता में काफ़ी वृद्धि करेंगे। इन जहाज़ों को लोगों को बचाने और मानव सहायता और आपदा राहत एच ए डी आर कार्यों के लिए भी तैनात किया जा सकता है। हम सब जानते हैं कि समुद्र में भारत की ताकत का कोई तोड़ नहीं। जंगी जहाज़ों के पास मिनटों में पहुंचेगा गोला बारूद। लगभग उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए की डील पक्की हो चुकी है। आपको बताएँ कि रक्षा मंत्रालय ने यह परियोजना आठ वर्षों में लगभग 168.8 लाख मानव दिवसों का रोज़गार सृजन करने के लिए ज़ोर दिया है। चाँद पर परचम लहराने वाला भारत रक्षा क्षेत्र में भी अपनी पकड़ लगातार मज़बूत कर रहा है। उसी कड़ी में रक्षा मंत्रालय ने नौसेना के लिए पाँच बेड़ा सहायक फ्लीट सपोर्ट शिप हासिल करने के लिए Hindustan shipyard limited H S L के साथ 19,000 करोड़ रुपए के अनुबंध पर शुक्रवार को हस्ताक्षर किए थे। अधिकारियों ने बताया कि 44,000 टन के बेड़ा सहायक पोत भारतीय शिपयार्ड की ओर से भारत में निर्माण होने वाले अपनी तरह के पहले जहाज़ होंगे। एक नहीं, बहुत सारे। मंत्रालय ने यह भी कहा कि यह परियोजना रक्षा विनिर्माण में आत्मनिर्भरता के लक्ष्य को हासिल करने में हेल्पफुल होगी, क्योंकि एच एस एल विशाखापत्तनम स्वदेशी रूप से इन जहाज़ों की डिजाइनिंग और निर्माण करेगा। मंत्रालय ने यह भी कहा कि 25 अगस्त को भारतीय नौसेना के लिए 19,000 करोड़ रुपए की कुल लागत से पाँच बेड़ा सहायक पोत एफ एस एस के अधिग्रहण के लिए एच एस एल विशाखापत्तनम के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए। मंत्रालय ने बताया कि मंत्रिमंडल की सुरक्षा मामलों की समिति ने 16 अगस्त को अपनी बैठक में इन जहाज़ों के अधिग्रहण को मंजूरी दी थी। मंत्रालय के अनुसार एफ एस एस को ईंधन, पानी, गोला बारूद और भंडार के साथ समुद्र में जहाज़ों को फिर से भरने के लिए नियोजित किया जाएगा, जिससे भारतीय नौसेना के बेड़े को बंदरगाह पर लौटने के बिना लंबे समय तक संचालित करने में सक्षम बनाया जा सके। मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि ये जहाज़ बेड़े की रणनीतिक पहुँच और गतिशीलता को बढ़ाएँगे। इन जहाज़ों के शामिल होने से भारतीय नौसेना की समुद्री क्षमता में काफ़ी वृद्धि होगी। मंत्रालय के अनुसार जहाज़ों को लोगों को बचाने और मानव सहायता व आपदा राहत एच एडीआरएफ कार्यों के लिए भी तैनात किया जा सकता है। मंत्रालय ने कहा कि हम यह परियोजना आठ वर्षों में पूरा कर लेंगे। जय हिंद, जय भारत।